नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे सबसे पहले प्राथमिक शिक्षक भर्ती की कुछ महत्वपूर्ण सूचनाएं हैं, उसके बाद हम लोग बात करेंगे टीजीटी और पीजीटी की बहुत सारी सूचनाएं हैं। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब न किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। आगे बढ़ने से पहले एक सूचना है, एक रिसोर्स की बात होगी और एक प्लेटफॉर्म की बात होगी जहाँ पर सभी छात्र एक जबरदस्त जॉब प्राप्त करके अपना ड्रीम पूरा कर सकते हैं। इसके बारे में मैंने पहले भी आप लोगों को बताया था। जैसे आप लोग यहाँ पर ये फोटो देख रहे हैं, नवीन बालाजी की है, सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं। ये सक्सेस स्टोरी मैं आप लोगों को बताता रहता हूँ ताकि आप लोग भी अपना जो ड्रीम है वो पूरा कर सकें। मामला ये है कि जो नवीन है, ये नवीन बालाजी, ये बायोलॉजी के स्टूडेंट थे इंटरमीडिएट में और उसके बाद में इनका जो इंटरेस्ट है वो होने लगा कोडिंग की तरफ थे। चूँकि इन्होंने देखा टेलीविज़न टेलीविज़न में क्रिकेट बहुत देखते थे और क्रिकेट में बहुत सारे आंकड़े होते हैं, बहुत सारे फैक्ट होते हैं कि इसने उसका रिकॉर्ड तोड़ा, इसने सबसे कम उम्र में शतक मारा। तो इनको लगा कि आखिरकार ये इतने सारे रिकॉर्ड कैसे इकट्ठा होते हैं। तो इन्होंने फिर कोडिंग के बारे में सोचा। बाद में किसी दूसरे कॉलेज से इन्होंने कंप्यूटर का एक कोर्स किया। कंप्यूटर कोर्स करने के बाद में जब ये नौकरी के लिए गए कोडिंग और प्रोग्रामिंग में, तो इनको नौकरी नहीं मिल रही थी क्योंकि इनका कॉलेज अच्छा नहीं था और लेकिन इनकी कोडिंग काफ़ी अच्छी हो गई थी और प्रोग्रामिंग भी इनकी काफ़ी अच्छी हो गई। फिर इनको बाद में पता चला Relevel के बारे में, जिसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। Relevel इसका ऑनलाइन टेस्ट दिया, अनअकैडमी का है Relevel. ऑनलाइन टेस्ट में इनके काफ़ी अच्छे नंबर आए कोडिंग में। उसके बाद में आज ये सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, वो भी कहाँ, गोल्ड सेतु। Relevel की जो लिंक है, ऑनलाइन टेस्ट की जो लिंक है वो आप भी दे सकते हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, कमेंट बॉक्स में भी मैंने लिंक दे दिया है। इसी तरीके की बहुत सारी कहानियाँ मैं अपने वीडियोज़ के माध्यम से आपको बता चुका हूँ। ये देखिए एक और है, यहाँ पर ये जो फोटो लगी हुई नवीन बालाजी, जिसके बारे में अभी बता रहा था, ये नीचे खड़े हैं और वहीं पर उनके शहर में उनकी फोटो यहाँ ऊपर होल्डिंग में लगी हुई। Relevel का जो कॉन्सेप्ट है वो बिल्कुल सिंपल है, आपको एक ऑनलाइन टेस्ट देना है। टेस्ट के कई सारे प्रकार हैं, जिस क्षेत्र में आपके अंदर कैपेसिटी हो, आपके अंदर स्किल हो, उस तरीके का आप टेस्ट चुन सकते हैं और उस टेस्ट को देने के बाद में आपको जॉब ऑफर की जाएगी। किसी भी टेस्ट के लिए किसी भी छात्र को कोई भी एक भी रुपया नहीं देना है और एक छात्र अगर चाहे तो वो कई बार टेस्ट दे सकता है। ना तो एक्सपीरियंस से मतलब है, अगर आप फ्रेशर हैं तो भी आप लोग इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, ना बहुत बड़ी डिग्री की आवश्यकता है, ना बहुत बड़ी सर्टिफिकेट की आवश्यकता। तो जल्दी से जाइए और इस ऑनलाइन टेस्ट को दे सकते दीजिए। ऑनलाइन टेस्ट देने का एक फायदा और ये ये भी है कि आपको बहुत सारा प्राइज भी मिल सकता है। अगर आप टॉप हंड्रेड स्कोरर रहते हैं तो आपको मैकबुक, आई वॉच, लैपटॉप इत्यादि भी मिल सकता है। चलिए शुरू करते हैं अब आज की सूचनाओं को। और सबसे पहले तो बात होगी प्राथमिक शिक्षक भर्ती की, जिसके लिए विद्यार्थी सबसे ज़्यादा परेशान रहते हैं और सरकार की तरफ से कोई भी संकेत नहीं मिल रहा है। अब अगर हम लोग बात करें सरकार के संकेत की, तो सरकार पहले कभी भी किसी भी भर्ती के बारे में संकेत नहीं करती है। सरकार अचानक से घोषणा करती है और अचानक से नोटिफिकेशन जारी करती है। जिस तरीके से अचानक से प्रेस विज्ञप्ति जारी हुई तो उनहत्तर हज़ार की, अड़सठ हज़ार पाँच सौ की और सत्रह हज़ार नई भर्ती की। ये कहा गया था कि अड़सठ सौ जो पद हैं वो ओबीसी एससी को अलग से दे दिए जाएंगे और जो बचेंगे सत्रह हज़ार उसके लिए नई भर्ती निकालेंगे। किसी ने भी नहीं सोचा था, अचानक से नोटिस जारी कर दी गई थी। हालांकि भर्ती विवादों में पड़ गई, लेकिन जानकारी ये मिल रही है कि बेसिक शिक्षा विभाग में हलचल बहुत तेजी से बढ़ चुकी है। रोजगार का मुद्दा विधानसभा के चुनाव में बनाया गया था। प्रधानमंत्री जो मोदी हैं उन्होंने भी तेरह चौदह जून को भर्तियों के बारे में घोषणाएं की थी कि दस लाख भर्तियां की, की, की जानी है। उसके बाद में अनेक राज्यों के जो प्रमुख सचिव हैं उनको बुलाया था और भर्तियों को पूरा करने के लिए कहा गया था। जो बड़ी भर्तियां हैं वो बिना शिक्षक भर्ती, जो प्रधानमंत्री की बड़ी घोषणाएं हैं वो बिना शिक्षक भर्ती के नहीं पूरी हो सकती हैं। और जानकारी ये मिल रही है कि बेसिक शिक्षा विभाग में लगातार कायाकल्प किया जा रहा है और कल ही बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री का बयान आया है। ये देखिए, ये 9 जुलाई का पेपर है अमर उजाला, और इसमें लिखा कि प्रदेश के सरकारी स्कूलों में एक करोड़ नब्बे लाख छात्रों का दाखिला हो चुका है। और भी बहुत सारी बातें यहाँ पर कही गई हैं दाखिले के अलावा भी कि विद्यालयों में क्या-क्या होना है, क्या-क्या सुविधाएं दी जाएंगी, बहुत सारी चीज़ों की बात की जा रही है। जब बात बदलावों की हो रही है तो शिक्षक भर्ती की भी सुगबुगाहट है। बेसिक शिक्षा विभाग में लगातार मीटिंगों का जो दौर है वो जारी है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर ये लिखा हुआ है, आज ही का पेपर है ये। अधिकारियों से कल संवाद करेंगे बेसिक शिक्षा मंत्री और कल एक महत्वपूर्ण मीटिंग भी होनी है सभी अधिकारियों के साथ में। देखिए लिखा हुआ है, बेसिक शिक्षा मंत्री संदीप सिंह का संवाद सोमवार को 11 जुलाई को होगा। इसके लिए सभी जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों के अलावा मंडलीय बेसिक शिक्षा निदेशकों व अन्य अधिकारियों को भी बुलाया गया है। तो कल ये मीटिंग है, ये भी देखना है कि आखिरकार मीटिंग में क्या निर्णय लिया जाता है। चूंकि बहुत सारे समाचार पत्रों के माध्यम से ये जानकारी दी गई थी कि बहुत सारे ऐसे जिले हैं जहां पर शिक्षकों की कमी है, तो कमी को किस तरीके से दूर किया जा सकता है, समायोजन के द्वारा कमी पूरी हो जाएगी या नहीं हो जाएगी, या नई शिक्षक शिक्षक भर्ती की जाएगी, तो कुछ भी निर्णय हो सकता है। सरकार की पहले यह योजना थी सत्रह हजार भर्ती पर अगर जल्दी निर्णय आ जाता है तो उसको कंप्लीट करके एक बड़ी शिक्षक भर्ती अलग से निकालेंगे। सत्रह हजार पद, पद जो हैं वो नई भर्ती में जुड़ नहीं सकते हैं, इसकी वजह से जो नई भर्ती थी वो रुकी हुई थी। लेकिन जानकारी मिल रही है कि सरकार आने वाले एक या दो महीने बाद ही अगर इस पर कोई निर्णय नहीं आता है तो बड़ी शिक्षक भर्ती की घोषणा कर देगी। अगस्त या सितंबर के महीने में ही जो है नई शिक्षक भर्ती के बारे में सरकार की तरफ से जरूर कोई ना कोई घोषणा हो जाएगी। तो बहुत ज्यादा हताश होने की आवश्यकता नहीं है, आप लोग अपनी पढ़ाई करते रहें। और अब अगली जो सूचना है वो टीजीटी और पीजीटी की। tgt pgT की जो ताज़ा अपडेट ये है कि चौदह लाख, आज है दस तारीख, दस तारीख तक चौदह लाख आवेदन टीजीटी और पीजीटी को मिला करके हो चुके हैं। और बहुत सारे ऐसे छात्र हैं जिन्होंने दो दो विषय से आवेदन किया है पीजीटी के लिए, और जिन्होंने दो दो आवेदन किए हैं, तीन तीन आवेदन किए हैं। सबको अगर मिला लिया जाए तो चौदह लाख आवेदन अब तक हो चुके हैं। और वहीं पर तदर्थ शिक्षकों के बारे में अगर हम लोग बात करें तो कल इसके बारे में मीटिंग थी।
चूँकि तदर्थ का जो मामला था वो लगातार बढ़ता जा रहा था, वेतन इत्यादि को लेकर के बहुत सारे पत्र भी वायरल हुए थे, तो इसको लेकर के सीएम ने कल मीटिंग बुलाई थी। तो ये कहा गया था कि जो पहले के तदर्थ शिक्षक हैं लगभग 400 हैं, उनका वेतन जारी किया जाए, उनका भी वेतन रोक दिया गया, उनका वेतन नहीं आ रहा। तो मुख्यमंत्री ने कहा कि जो 2000 बाद के भी तदर्थ शिक्षक हैं और उनमें भी जिनको वेतन मिल रहा है और जिनको वेतन नहीं भी मिल रहा है, सारी सारी चीज़ों को लेकर के लाइए, उसके बाद में देखेंगे। और चूंकि बहुत ज़्यादा विरोधाभास था सुप्रीम कोर्ट के निर्णय को लेकर के और सभी जिलों में लगभग लगभग जो तदर्थ का जो वेतन है वो रोक दिया गया है। मुख्यमंत्री ने केवल दो दिन का समय दिया है, दो दिन के अंदर अंदर इनको अपनी जो पूरी समस्याएं हैं वो देनी है, उसके बाद में मुख्यमंत्री इस पर फैसला ले लेंगे। वहीं पर अगर हम लोग बात करें तदर्थ शिक्षकों के पदों को लेकर के, तो भले ही नोटिफिकेशन में कहा गया कि पदों को जोड़ दिया जाएगा, ये आपको भी पता है कि तदर्थ शिक्षकों के जो पद हैं वो इस बार नहीं जुड़े हैं, लेकिन जो छात्र हैं वो कोर्ट में याचिका उन्होंने पहले दाखिल की थी, उसको वापस ले लिया था। चूँकि छात्रों को कुछ और भी सबूत नहीं मिल गए। ये जो पत्र आप लोगों ने देखा होगा, कभी बस्ती से, कभी प्रयागराज से, कभी लखनऊ से, अलग अलग जिलों से पत्र भेजे गए थे और ये पूछा गया था शासन से कि ये तदर्थ शिक्षक हैं, इनका वेतन रोक दिया गया, सुप्रीम कोर्ट की वजह से इनको वेतन दिया जाए या ना दिया जाए। तो ये जो यार इनका रोक दिया गया है, आप लोगों ने देखा होगा ये सारे के सारे पत्र, जैसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, एक पत्र ये है, इस तरह मैंने बहुत सारे पत्र आपको दिखाए जिसमें ये कहा गया था कि इनको वेतन नहीं मिलेगा। ये सारे पत्र याचिका में फिर से लगा के नई याचिका दाखिल की जा रही है। तो जो मुख्यमंत्री ने कहा कि दो दिन का निर्णय ले लिया जाएगा, याचिका तो सोमवार को दाखिल होनी थी, लेकिन सोमवार को अब दाखिल नहीं की जाएगी याचिका, या थोड़ा सा वेट किया जाएगा कि आखिरकार जो मुख्यमंत्री ने तदर्थ शिक्षकों से कहा कि दो दिन के अंदर आप ज्ञापन दीजिए, पूरा एप्लीकेशन दीजिए लिख करके, तो वो वेट किया जा रहा है। दो दिन बाद यानी कि बृहस्पतिवार या शुक्रवार को जो याचिका है वो नई वाली, जिसमें इस तरीके के जो बहुत सारे जो पत्र हैं जिसमें लिखा हुआ कि इनको वेतन नहीं दिया जाएगा, तो छात्रों ने कहा कि जब वेतन नहीं दिया जाएगा तो ये तदर्थ शिक्षक विद्यालय में कर क्या रहे हैं, इनकी रिक्तियों को इसी विज्ञापन में जोड़ा जाए। तो कोर्ट चले गए हैं विद्यार्थी और ऐसा लगता है कि कोर्ट इस पर निर्णय दे देगा। ये जो पत्र है ये बहुत ठोस सबूत है कि जो तदर्थ के जो पद हैं वो शून्य हो चुके हैं और शासन ने खुद ही इसके बारे में पत्र जारी किया और ये कहा कि इनको वेतन नहीं मिलेगा। तो ये सब जो सबूत लगाकर ये याचिका पेश की जा रही है और ये कहा जा रहा है कि ये जो विज्ञापन चल रहा है इसी विज्ञापन में तदर्थ के जितने भी पद हैं सारे पदों को जोड़ दिया जाए, ये प्रेयर रखी गई है। और एक बड़ी सूचना कि आज 11 बजे इसी को लेकर के एक बड़ा ट्विटर अभियान है जिसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, TGT underscore PGT underscore विज्ञापन, सब में अंडरस्कोर लगाना है हर शब्द के बाद में। tgt pgt विज्ञापन में तदर्थ शिक्षक पद शामिल करो, यह आज का हैशटैग है। और अगर आप लोग चाहें तो एक बार इसको भी ट्रेंड करा सकते हैं और सीएम को टैग कर सकते हैं, बड़े-बड़े अधिकारियों को टैग कर सकते हैं, शिक्षा मंत्री को टैग कर सकते हैं। तो ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक अवश्य कर दें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।